असलाम अलेकाम वेर्कम बेक टो मैं चैनल आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेकनोलोजी और मेरा नाम है नवीरस लब हम लोग वहीं से कंटीनिव करेंगे जहां से हमने पिछली वीडियो चोड़ी थी पिछली वीडियो में हमने देखा था कि इसको कनेक्शन कैसे करन यह मारे पास सेलेक्टर सुचा है विंडो एसी पाल का तो पहले सबसे पहले हम लोग सेलेक्टर सुच चेक करेंगे इसको चेक करने के लिए कि कौन सी केबल किदर किदर लएगी इसके पूइंट पूरे काम करते हैं नहीं करते हैं इसको चेक करने के लिए हमें चाहिए मल् सबसे अलग रहेगी वह हमारी कॉमन पिन होगी इस पे इन्होंने दिया भी हुआ है लिखा हुआ इसके उपर तो एक पिन हम उसके से लगा देंगे दूसरी आप देख लें अभी किसी के साथ नहीं बोल रहे इसका मतल़ है यह ओफ पोजिशन में है यह अन किया पिसके साथ बोल रही है सिर्फ एक बोल रही इसका मतलब है यह फैन की होगी कंप्रेसर की हो आहरा चलके मैं अकलता हूंगा यहां से कंप्रेसर निकल के अध़ जाएगी अब देखने पहले इसके साथ चल रहा था अब इस के साथ चल नहीं है, मतलब ये दोनों चल रहे है, अब ये थी सक चल रही है और ये कुम्वन के सथ ये हमारी कमडर्टर की होगी और ये थीप्पेड होगी आप इसके ओपर लिखा भी हुआ है 1, 2, 3, 4 शाहिए इसमें नजर आया आपको आप यह अप थर्मस्टेट करें जो इसके ओपर लगा भी होगा 1, 2, 3 जो है यह मारी स्पीड है और 4 नंबर जो है यह मारी कंप्रेसर की है तो हम लोग इस पर देखेंगे हमारी main speed कौन सी है high speed कौन सी है low कौन सी है और medium कौन सी है, यह आप देखें यह ब्लैक वाली हाई है, ब्लू वाली मीडियम है और रेड वाली लो है तो यह ब्लैक वाली लगाएंगे हम एक नमबर पर और ब्लू वाली लगाएंगे दो नमबर पर और रेड वाली लगाएंगे तीन नमबर पर और उसके बाद ये जो एक केबल है हमने इसके साल लगए थी यलो के साथ लाइन और एक हमारी लग जाएगी सीधी सिलेक्टर सुच के साथ अभी हम इसको ओन करेंगे ये हमारी मोटर स्टार्ट होगी अभी तिनो स्पीड चेक करेंगे ये लोव है ये मीडियम है और ये आई है आप देख सकते हैं इधर बंद होगी है इधर अगर फैन खाली चल रहा है इधर अखेला फैन चल रहा है इधर फैन के साथ कमरेसर भी चल रहा है आप देख सकते हैं इधर फैस निकल रहा है इसके साथ भी कमरेसर चल रहा है और इसक चले इंशाला अब इसके बाद यहां से जो वायर जाएगी आगे किस जगा लगानी है किस लगानी है और कंप्रेसर कैसे चलाएंगे उसके बारे में बात करेंगे थेंक यू